या देवी सर्वभूतेषु मां महागौरीरूपेण संस्थिता। नमः तस्यै नमः तस्यै नमः तस्यै नमो नमः। जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखेगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम सुनेंगे नवरात्रि के आठवें दिन की कथा, यानी कि माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप माँ महागौरी की कथा। नवरात्रि के अष्टमी तिथि पर माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप माँ महागौरी की पूजा होती है। आज नवरात्रि का आठवां दिन है और सभी लोग माँ महागौरी की पूजा कर रहे हैं। तो ऐसा माना जाता है कि माँ का यह स्वरूप श्वेत वर्णन का है। कई घरों में अष्टमी तिथि पर ही कन्या भोज कराया जाता है और कई घरों में नवमी तिथि के दिन कन्या भोज कराया जाता है। तो बता दूं कि जिन लोगों के विवाह नहीं हो रहे हैं वो माँ महागौरी की पूजा आराधना करे तो उनके विवाह जल्द ही हो जाएगा। जिसकी कुंडली में विवाह से संबंधित परेशानियां हो उन्हें माता महागौरी की उपासना जरूर करनी चाहिए। माँ महागौरी की उपासना से जीवन साथी अच्छा मिलता है और शीघ्र विवाह होने का योग्य बनता है। आइए सुनते हैं माँ दुर्गा के महागौरी रूप की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार माँ पार्वती ने भगवान शिव को अपने पति के रूप में पाने के लिए कठिन तपस्या की थी। हजारों वर्ष तक माता ने अन्न जल ग्रहण नहीं किया था, जिससे उनका शरीर काला पड़ गया था। जब माता की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान भोलेनाथ ने उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार किया और उनके ऊपर गंगा जल डाल करके उनको अत्यंत क्रांतिमान बना दिया। इसलिए माँ पार्वती के इस स्वरूप को माँ महागौरी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि माता की इस स्वरूप की पूजा विधिवत करने से सौंदर्य की प्राप्ति भी होती है और घर में सुख समृद्धि का वास भी होता है।
और बता दूं कि माँ महागौरी के
पौराणिक कथा एक और है जिसके अनुसार कालरात्रि माता का स्वरूप ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से मिला था।
तो वो भी
कथा चलिए सुन लेते हैं। तो पौराणिक कथा के अनुसार कालरात्रि के रूप में सभी राक्षसों से वध करने के बाद भोलेनाथ ने देवी पार्वती को काली कहकर पुकारने लगे। इस पर माता ने क्रोधित होकर के ब्रह्मा जी की कठोर तपस्या की। तब ब्रह्मा जी ने देवी से प्रसन्न होकर के माँ पार्वती को साक्षात दर्शन दिए और हिमालय के मानसरोवर में माता को स्नान करने के लिए कहा। जब माँ ने मानसरोवर में स्नान किया तब माँ की शरीर दूध की तरह सफ़ेद हो गया। तो माता की इसी स्वरूप को महागौरी कहा जाता है। माता महागौरी का स्वरूप बहुत ही उज्जवल, कोमल, श्वेत वर्णन है और माँ महागौरी श्वेत वस्त्र धारण करती है और देवी एक हाथ में अपने त्रिशूल ली है और दूसरे हाथ में डमरू ली है और नीचे वाले हाथ में अभय मुद्रा में है।
और देवी महागौरी को गायन संगीत बहुत ही पसंद है और ये सफ़ेद वृषम यानी बैल पर सवार करती, सवारी करती है। माता कालरात्रि का स्वरूप जितना भयंकर है, उतना ही महागौरी का स्वरूप शांत, दृष्टिगत है। नवरात्रि के अष्टमी तिथि को इनकी पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो नवरात्रि के अष्टमी तिथि को ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, जैसे हम लोग रोज़ नवरात्रि में उठते हैं। स्नान करके साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लेना चाहिए। इस दिन आप लोग लाल कलर के वस्त्र धारण करके फिर आप लोग पूजा कीजिएगा। और माँ महागौरी को लाल कलर बहुत ही प्रिय है, इसलिए माँ महागौरी के पूजा में ज़्यादा से ज़्यादा लाल और सफ़ेद चीज़ का प्रयोग करें। फूल में गुड़हल का फूल चढ़ाइएगा और चमेली का फूल दोनों चढ़ाइएगा माँ को। और अपने व्रत का संकल्प लेकर के माँ का धूप, दीप, अक्षत ये सबसे पूजा कीजिएगा। माँ के पास में आप लोग घी का या तिल के तेल का दीपक जरूर जलाइएगा और माँ का विधिवत पूजा कीजिएगा। पूजा करने के बाद माँ की आरती कर लीजिएगा। आरती करने के बाद क्षमा याचना जरूर कीजिएगा कि हे माँ, पूजा में कोई भी त्रुटि हुई है, कोई भी कमी हुई है, उसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिए, आपकी कृपा से मुझे यश की प्राप्ति हो। तो ऐसे हमें क्षमा मांग लेना है माता रानी से। इसके बाद पूजा आसन पर जल छोड़ करके फिर हमें अपने पूजा को समाप्त कर देना है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को माँ महागौरी की अष्टमी के दिन की ये कथा बहुत पसंद आएगी। तो अगर कथा पसंद आता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई आज नवरात्रि के अष्टमी तिथि पर माँ महागौरी की कथा को सुन सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।